हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं हूं गौतम कुमार और आप देख रहे हैं Pratibha Foundation. मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। क्या हाल है आप लोग का, कैसे हैं? चलिए आज जो है हम लोग BSSC के लिए मैथ Reasoning शुरू किए हुए हैं। उसी कड़ी में आप लोग के लिए आज जो है डायरेक्शन चैप्टर यानी Reasoning का ही डायरेक्शन चैप्टर लेकर आए हैं, जो आपको Bihar SSC में प्रीवियस ईयर में जो प्रश्न पूछे गए हैं और किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं वो प्रश्न आपको बता देने चाहता हूं ताकि आपको समझ में आए कि ऐसा ऐसा प्रश्न पूछे जाते हैं और इस चैप्टर से भी प्रश्न पूछे गए हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्या काम करेंगे, बेसिक चीजें जो है उसको हम लोग देख लेंगे, ठीक है, डायरेक्शन में ही, और इसके बाद फिर हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इसमें मात्र सोलह क्वेश्चन है और सोलह क्वेश्चन सोलह टाइप का है और हर टाइप जो आप सोलह क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को अंत तक देखिए और अंत तक देखने के बाद आप ये जरूर सोचिएगा कि इस सोलह क्वेश्चन के माध्यम से डायरेक्शन चैप्टर का पूरा कॉन्सेप्ट हमने सीख लिया है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए डायरेक्शन में कुछ बेसिक बातें हैं जिसको आप पहले भी जान रहे होंगे, पहले भी जानते ही होंगे डायरेक्शन चैप्टर की बातें, ठीक है, लेकिन हम लोग कुछ बातें कर लेना चाहते हैं। देखिए वैसे छात्र के लिए हम कहना चाहते हैं कि वो वैसे छात्र हमारे वीडियो को ना देखें जो बिल्कुल तेज तरार हैं और पहले से जानते हैं। हम वैसे छात्र के लिए वीडियो बनाते हैं जो बिल्कुल कमज़ोर छात्र हैं और उनके लिए ध्यान में रखकर बनाया जाता है ताकि उनको मदद मिल सके। और जो तेज विद्यार्थी होते हैं जो पहले से जानकार हैं उनके लिए हम कहेंगे कि आप कृपया वीडियो छोड़ के चले जाइए और दूसरे वीडियो देख लीजिए। ठीक है, मेरा वीडियो आपको पसंद नहीं आएगा क्योंकि हम आपको बिल्कुल जीरो लेवल से ही पढ़ाएंगे। और अगर देखना चाहते हैं तो आप इसको फास्ट करके देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए तो डायरेक्शन में हम लोग पहले डायरेक्शन की जो बेसिक बातें हैं उसको सीख लेते हैं। देखिए तो सबसे पहले हम लोग जो मैप देखते हैं, मैप में जो ऊपर जो साइड होता है ये नॉर्थ होता है, ठीक है, और ऊपर नीचे वाले जो साउथ क्या होता है उसको हम साउथ बोलते हैं। ठीक है, इधर जो है आपको ईस्ट होता है और इधर आपको वेस्ट होता है। तो नॉर्थ का spelling N O R T H, south का spelling S O U T H और ईस्ट का spelling E S T east है। अब वेस्ट का क्या हो जाएगा, W E S T west. ठीक है, इसके बाद यहाँ जीरो दे देंगे। अब इसको नॉर्थ का मतलब हिंदी में अगर देखा जाए तो इसको बोलते हैं उत्तर। क्या बोलते हैं हिंदी में, इसको उत्तर बोलते हैं। इसके बाद इसको हम क्या बोलेंगे, पूरब, पूर्व बोलेंगे। ठीक है, पूर्व नहीं पूरब होता है, पूरब या पूरब भी कहते हैं, पूर्व मतलब, ठीक है, ऐसे। और साउथ का मतलब क्या होता है, ये आपको दक्षिण हो जाएगा। ठीक है, साउथ का मतलब क्या हो जाएगा, ये दक्षिण। अब वेस्ट का मतलब क्या हो जाएगा, ये पश्चिम हो जाएगा। यहाँ तक में आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये चार दिशा होगी हमारा, और चार दिशा के बीच में जो है दो दिशा होते हैं, वो चारों दिशा में जैसे कि आपका ये साउथ हो गया और ये ईस्ट हो गया, तो इसके बीच एक दिशा और भी उत्पन्न होगा, ठीक है, ये दिशा आएगा। इस दिशा को हम लोग क्या कहेंगे, तो देखिए पहले साउथ के तरफ है तो दक्षिण, और फिर क्या लेंगे, पूर्व, दक्षिण पूर्व। इसको क्या पढ़ते हैं हम लोग, दक्षिण पूर्व बोलेंगे। इस दिशा को हिंदी में इसको क्या बोलेंगे हम लोग, दक्षिण पूर्व बोलेंगे, दक्षिण पूर्व बोलेंगे, ठीक है। इसके बाद अगर इस डायरेक्शन को देखा जाए तो देखिए पहले उत्तर है और फिर क्या है आपको पूरब है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, उत्तर पूर्व बोलेंगे, उत्तर पूर्व बोलेंगे, ठीक है, जिसको हम लोग एन ई से नाम से जानते हैं, नॉर्थ ईस्ट। फिर अगर इस तरफ का अगर डायरेक्शन देखा जाए, एकदम बेसिक चीजें हैं और यहाँ से भी आप जो है सीख सकते हैं, तो इसको क्या बोलेंगे, नॉर्थ वेस्ट बोलेंगे, N S, north N north west बोलेंगे। और इसको हम नाम क्या देंगे, उत्तर देंगे, उत्तर पश्चिम देंगे, उत्तर पश्चिम देंगे। देखिए ये बिल्कुल बेसिक बात है, ये आप पहले से भी जान रहे होंगे, लेकिन जानने के साथ साथ हम आपको ये बता देना चाहते हैं ताकि ये भी आप सीख जाइएगा, ठीक है ना। बेसिक चीज़ें हैं, लेकिन इसको भी चलिए ठंडा लग रहा है। और यहाँ से हम लोग क्या काम करेंगे, ये चीज़ देखिए, ये वाला जो दिशा है इसको क्या बोलते हैं, देखिए इसको साउथ बोलते हैं, साउथ और वेस्ट। इसका मतलब हो गया कि इसको हिंदी, अंग्रेजी हिंदी में क्या बोलेंगे, दक्षिण बोलेंगे, और क्या बोलेंगे इसको, पश्चिम बोलेंगे, ठीक है, दक्षिण पश्चिम, एस डब्ल्यू, एस डब्ल्यू जब लिखेंगे तब समझिए कि ये बात लिखा जा रहा है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग क्या काम करेंगे, ये बेसिक चीज हो गया, और बेसिक में अब अगले आगे हम लोग देखेंगे क्या, देखिए यहाँ पर देखिए बेसिक में क्या देखेंगे, ये देखिए अब हम लोग देखते हैं कि ये जो होता है ना 90 डिग्री का होता है, प्रत्येक जो दिशा होता है ये नॉर्थ, ये साउथ, ईस्ट और ये वेस्ट, तो ये 90 डिग्री का होता है, ये भी आपको 90 डिग्री का होता है, ये भी एक जो खाना होता है ये 90 डिग्री का होता है। यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत। और ई जो होता है ना, ई जो होता है ये प्रत्येक खाना क्या होता है, 45 डिग्री का होता है। तो ये जो उत्तर पूर्व या उत्तर दक्षिण पूर्व के जो बीच का कोण कितना हो जाएगा, 90 डिग्री होगा, ठीक है, 45 डिग्री 45 डिग्री, ठीक है। इधर देखिएगा तो ये भी क्या जाएगा, 45 डिग्री, ये भी क्या आएगा, 45 डिग्री, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये 45 डिग्री आएगा, यहाँ आपको कितना जाएगा, 45 डिग्री, ठीक है। इधर कितना आएगा, 45 डिग्री, इधर कितना होगा, 45 डिग्री, ठीक है। यहाँ तक तब समझने में कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग देखते हैं, अब हम लोग देखेंगे घड़ी की दिशा में। देखिए देखिए अब हम लोग जो है अगर क्लॉक वाइज बोला जाएगा, प्रश्न में अगर क्लॉक वाइज रहेगा यानी कि घड़ी की दिशा में, घड़ी की दिशा में तो घड़ी क्या होता है, घड़ी ऐसे घूमता है, ठीक है, तो ऐसे हम लोग समझेंगे, ठीक है, क्या समझेंगे, ऐसे समझेंगे। इसके बाद क्या समझेंगे, इसको एंटी क्लॉक वाइज रहेगा तो क्या लिखेंगे, घड़ी के विपरीत दिशा में, एंटी क्लॉक वाइज क्या करेंगे, घड़ी के बिल्कुल विपरीत दिशा में ऐसे इस तरफ से, एक मिनट एक मिनट, घड़ी के विपरीत दिशा क्या होगा, ऐसे चलेगा। क्या होगा, घड़ी इस तरफ चलता है तो ये क्या चलेगा, इस तरफ चलेगा, ठीक है। और जैसे ही आपको प्रश्न में, प्रश्न में विपरीत की बात की जाए, विपरीत की, देखिए विपरीत का मतलब होता है 180 डिग्री। अगर मान लेते कि प्रश्न में पूछ रहा है कि उत्तर आ, मेरा मुंह जो है उत्तर की तरफ है और हम विपरीत दिशा में घूम रहे हैं, तो विपरीत दिशा का मतलब क्या हो गया कि डायरेक्ट 180 डिग्री घूमते हैं और उत्तर से सीधे क्या हो जाएगा, दक्षिण चले जाएंगे। अगर हमारा मुंह पश्चिम की तरफ है तो पश्चिम से किस तरफ चले जाएंगे, पश्चिम से डायरेक्ट पूरब की तरफ चले जाएंगे। अगर हमारा डायरेक्शन क्या है, उत्तर पश्चिम में है, तो हमको जब बोला कि हम विपरीत दिशा में मुड़ते हैं तो कितना हो जाएगा, दक्षिण पूर्व हो जाएगा, डायरेक्ट इसके विपरीत। अगर इस दिशा में है तो इसके विपरीत कहाँ चलेगा, यहाँ चलाएगा। मतलब जहां पर आपको कहेगा प्रश्न उससे ठीक आपको 180 डिग्री जो है आपको विपरीत चले जाना है, ठीक है। या 180 डिग्री कहेगा तो विपरीत दिशा में जाना है, या विपरीत कहना है तो 180 डिग्री में जाना है। इतना बात याद रखिएगा कि विपरीत का मतलब क्या होता है, 180 डिग्री, और 180 डिग्री का मतलब हो गया विपरीत हो गया। यहाँ तक आपको प्रश्न समझने में कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अब हम लोग क्या काम करेंगे, प्रश्न में एक और बातें बता देते हैं। क्लॉक वाइज रहेगा ना तो इसको हम क्या बोलेंगे, राइट साइड बोलेंगे। क्या बोलेंगे, राइट साइड, ठीक है। और ये एंटी क्लॉक का मतलब क्या हो गया, ये लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड, ठीक है। यहाँ तक में आपको कोई दिक्कत नहीं है, उम्मीद है कि आप चीज़ों को समझ रहे हैं। अब हम लोग क्या काम करेंगे कि एक और बातें सीख लेते हैं। जैसे घड़ी जो होता है ना, घड़ी वाला भी प्रश्न आएगा इसमें, ठीक है। तो घड़ी में क्या होता है कि इसके विपरीत होता है, साउथ इधर होगा, नॉर्थ इधर होगा, ईस्ट इधर होगा और वेस्ट इधर होगा। ये बात आप ध्यान रखें, घड़ी में जो है आपको इस प्रकार का डायरेक्शन होता है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं, कुछ और भी बातें होते रहेंगे और फिर बाद में बात करेंगे हम लोग। और देखिए अगर एक और बात कर लेते हैं, जैसे कि सूरज के तरफ, सूरज वाला क्वेश्चन आएगा तो सूर्य वाला क्वेश्चन में क्या करना है कि आपका मुंह जब आपको बोला कि आपका दाहिने साइड में आपका परछाई अगर बनेगा तो आपका मुंह किस दिशा में होगा, दक्षिण दिशा में होगा। अगर आपका परछाई बाएं साइड में बन रहा है, देखिए अगर आपका परछाई, देखिए परछाई दाएं तरफ है, परछाई दाएं तरफ है, तो आपका मुंह का दिशा क्या होगा? बाएं तरफ। तो मुंह का दिशा किधर होगा? देखिए मुंह का दिशा दक्षिण दिशा में होता है। मुंह का दिशा क्या होता है? दक्षिण दिशा में होता है, दक्षिण दिशा में होता है, दक्षिण दिशा में होता है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, दक्षिण दिशा में होता है। चलिए, और जैसे ही अगर आपका परछाई, जो बहुत नोट इंपॉर्टेंट नोट है, आप इसको नोट को नोट कर लीजिएगा। अगर परछाई जो है किस तरफ होगा? परछाई बाएं तरफ होगा। यहाँ देखिए बाएं तरफ होगा होगा तो क्या लिखिएगा? आपका जो है मुंह उत्तर दिशा की ओर होगा, मुंह उत्तर दिशा की ओर होगा, दिशा की ओर होगा। और यह कब होता है? ये सूर्योदय के समय, सूर्योदय, ये सूर्योदय के समय की बात है, सूर्योदय के समय की, ठीक है, ठीक है। चलिए, तो अब हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति सुबह के समय सूरज की दिशा में मुख करके चलना प्रारंभ करता है। देखिए, एक व्यक्ति जो है सूरज के दिशा में मुंह चलकर चलना प्रारंभ करता है, ठीक है। जैसे यह देखिए नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ईस्ट हो गया, और ये क्या हो गया, वेस्ट हो गया। तो समान देखिए, एक व्यक्ति सुबह के समय में सूरज की दिशा में मुंह करके चलना प्रारंभ करता है। ये पूरब है तो सूरज किधर होगा? ये तो सूरज पूरब में होगा, तो इधर की ओर चलना प्रारंभ करता है। कुछ समय पश्चात वह अपने बाईं ओर मुड़ जाता है, कुछ समय पश्चात बाईं ओर मुड़ जाता है। तो बाईं का मतलब क्या होता है? एंटी क्लॉकवाइज। बाईं ओर का मतलब क्या होगा? एंटी क्लॉक होता है, इधर की दिशा की हो जाएगा। चाहे एक और ट्रिक आपको बता सकते हैं कि आप अपने आप को इस साइड में रख कर देखिएगा, और मान लेते हैं ये साइड है, हम भी इस साइड खड़े होकर बात करते हैं, तो मेरा बाएं क्या होगा? इस तरफ होगा। और एंटी क्लॉक लेफ्ट का मतलब क्या हो गया, बाएं का मतलब क्या होगा? एंटी क्लॉक। तो ये क्या करता है, कुछ समय पश्चात वो अपनी बाईं ओर मुड़ जाता है, यानी बाईं ओर मुड़ जाता है। और बाईं ओर मुड़ने का मतलब क्या हुआ? 90 डिग्री। और उसके बाद फिर वह अपनी बाईं ओर मुड़ जाता है और फिर क्या करता है? बाईं ओर, तो मतलब क्या होगा? इसी तरफ मुड़ेगा, बाईं ओर मुड़ जाता है। अब वह किस दिशा में चल रहा है? तो देखिए अब यहाँ से किस दिशा में चलेगा, तो इधर क्या हो जाएगा? पश्चिम दिशा की ओर चल जाएगा। कहाँ चल जाएगा? पश्चिम दिशा की। इस डायरेक्शन से आप देख सकते हैं, पहले यहाँ था, यहाँ से इधर आया, फिर यहाँ से इधर मुड़ा, फिर यहाँ से क्या इधर मुड़ा। तो इसका मतलब क्या, ये पश्चिम दिशा की ओर जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए। चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक मनुष्य का मुंह, देखिए एक मनुष्य का मुंह पश्चिम की ओर है। देखिए तो फिर से आपको क्वेश्चन में बना दे, देखिए ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया और ये वेस्ट। एक मनुष्य का मुंह जो है पश्चिम की ओर है, किस तरफ है? इस तरफ है, ठीक है, इस तरफ है।
वह घड़ी की दिशा में 45 डिग्री घूमता है। मान लीजिए ये यहाँ पर है और घड़ी की दिशा में, यानी घड़ी की दिशा में मतलब क्या होता है कि राइट साइड में 45 डिग्री घुमा, यानी कि यहाँ पर आ गया, ठीक है, 45 डिग्री इतना घुमा, ठीक है, घड़ी की दिशा में घूमता है और फिर 180 डिग्री घूमता है, फिर 180 डिग्री यहाँ है और यहाँ के बाद फिर 180 घूमता है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, विपरीत हो जाएगा, यहाँ पे चलेगा, चूंकि यहाँ से यहाँ कितना होगा, 180 डिग्री होगा, यहाँ घूम जाता है। अब उसका मुंह इस दिशा में है, तो यहाँ जब 180 डिग्री घूम गया तो किस दिशा में गया, देखिए ये वाला कौन दिशा में है, साउथ ईस्ट। तो साउथ ईस्ट का मतलब हो गया कि एक हो गया दक्षिण पूर्व, क्या हो गया, दक्षिण पूर्व में इसका मुख हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन में हम लोग देखते हैं दक्षिण पूर्व क्या है, ऑप्शन नंबर टू का डी, ठीक है। देखिए अभी मेरे भाई ये जो चल रहा है आपको बिहार एसएससी के प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन है, अभी तक जितने भी प्रीवियस ईयर में रीजनिंग पूछे गए हैं डायरेक्शन चैप्टर से, वह सोलह क्वेश्चन है आपके सामने है स्क्रीन पर, आप इसके मदद से तैयारी कर सकते हैं। और बहुत ही जल्द जो है आपका बहुत टफेस्ट लेवल का जो एसएससी सीजीएल में, ठीक है, एसएससी सीजीएल में जो आपको क्वेश्चन पूछता है, क्वेश्चन पूछता है मैथ और रीजनिंग का, ठीक है। बहुत ही जल्द हम जो सीजीएल आपको बिहार सीजीएल का जो बैच है, सीजीएल फोर का बैच जो है मैथ और रीजनिंग के साथ साथ होल पैकेज, यानी होल पैकेज आपको ला रहे हैं, हर सेक्शन का आपको सेक्शन टेस्ट हमारे यहाँ क्या होगा, मैथ और रीजनिंग का सेक्शन टेस्ट चलेगा, मैथ और रीजनिंग का एकदम यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, यूट्यूब पे free of cost math reasoning, ठीक है, मैथ रीजनिंग और इसके बाद साइंस का, ठीक है, साइंस का फ्री ऑफ कॉस्ट एकदम 25-25 क्वेश्चन का सेट चलेगा, ठीक है, पर डे आपका 25 क्वेश्चन का सेट चलेगा, जिसको आप लोग तैयारी करिएगा हमारे सीजीएल फोर के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब रहेगा, ठीक है। चलिए हम लोग शुरू करते हैं, बहुत जल्द ही बैच शुरू हो जाएगा, मे बी फरवरी नौ दस तारीख से जो है आपका ये बैच शुरू हो जाएगा एकदम, जिसमें सीजीएल फोर में, सीजीएल में जो आपको क्वेश्चन पूछता है टीसीएस का, टीसीएस एग्जाम होता है ना, तो उस टीसीएस में जितना भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है उसी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो है इसमें कराया जाएगा, ठीक है, केवल स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड क्वेश्चन, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आप उत्तर की ओर गए, क्या कहता है यहाँ पर देखिए, फिर से बना देते हैं ताकि आप लोग समझ जाए, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। आप उत्तर की ओर गए, उत्तर की ओर क्या जाते हैं, यहाँ से आप उत्तर की ओर गए, ठीक है, 90 डिग्री दाहिने घूमे ना, दाहिने का मतलब क्या हो गया कि आपको घड़ी की दिशा में घूम गए, तो आप कितना घूमे, यहाँ से यहाँ घूम गए, यहाँ क्या हो गया 90 डिग्री, कोई दिक्कत।
फिर 90 डिग्री दाहिने घूमे, फिर यहाँ का मतलब क्या हुआ, क्लॉक वाइज, फिर आपका दिशा कहाँ गया, फिर यहाँ से 90 डिग्री हो गया तो यहाँ पर हो गया आपका, ठीक है, घूमे और फिर 90 डिग्री बाएं घूमे, फिर बाएं का मतलब क्या हो गया, एंटी क्लॉक वाइज, तो फिर आप कहाँ चले आए, यहीं चले आए। आपकी दिशा है, आपकी दिशा क्या है, यहाँ से देखिए तो ये क्या हो जाएगा, पूर्व की तरफ हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पूर्व की तरफ, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, दक्षिण की ओर भाग रहा है एक लड़का अपनी दाईं ओर घूमता है। देखिए यहाँ पर फिर से बना के हर एक क्वेश्चन में हम आपको बता रहे हैं साउथ ईस्ट और ये वेस्ट। तो पहले क्या करते, चैप्टर बाय चीज़ों को पढ़ेंगे और इसके बाद जैसे कि सेक्शनल टेस्ट चलेगा, ठीक है। तो साउथ ईस्ट नॉर्थ वेस्ट, देखिए दक्षिण की ओर भाग रहा है एक लड़का अपनी दाईं ओर घूमता है, दक्षिण की ओर भाग रहा है लड़का, देखिए दक्षिण की ओर भाग रहा है लड़का, ठीक है, और अपने दाईं ओर घूमता है, दाईं ओर का मतलब क्या होगा, क्लॉकवाइज घूमेगा, और वह फिर और यहाँ से घूम गया इधर, और फिर वह अपनी दाईं ओर, दाईं ओर देखिए फिर अपनी दाईं ओर चला, यहाँ की क्या फिर दाईं ओर चला, फिर इधर चल गया, और फिर दा अपनी दाईं ओर, एक मिनट, दाईं ओर भागता है, दाईं ओर भागा, ठीक है, फिर वह अपनी दाईं ओर अंत में दो बार दाईं ओर, देखिए दाईं ओर हुआ और अंत में दो बार अपनी बाईं ओर घूमता है। देखिए यहाँ के आने के बाद फिर वह दाईं ओर घूमता है, यहाँ दाईं तो हो गया और अंत में दो बार बाईं ओर घूमता है। देखिए यहाँ नहीं होगा, ठीक है, ये जो हम लोग कर रहे हैं ना, यहाँ जो है अपना बाईं ओर घूमेगा, ठीक है। बाईं ओर का मतलब क्या हो गया कि आपको इस तरफ घूमेगा बाईं, ठीक है, एक बार घूम गया, अब यहाँ से देख के देखिए इधर घूम गया, अब इसका फिर क्या होगा, फिर इधर घूमेगा, फिर क्या होगा, इस तरफ घूमेगा। तो अब पूछ रहा है कि उसका दिशा किस तरफ है, तो देखिए ये पूरब की तरफ है, तो ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। अगर दक्षिण पूर्व उत्तर और उत्तर पूर्व पश्चिम बन जाता है तो पश्चिम बनेगा। देखिए अगर दक्षिण पूर्व, दक्षिण पूर्व जो है, यहाँ ध्यान दीजिए, ये जो प्रश्न कह रहा है, क्या कह रहा है इसे देखिए, यहाँ आप देखिए दक्षिण पूर्व जो है ये नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है और यह क्या वेस्ट है। तो दक्षिण पूर्व कहाँ हो गया, ये देखिए ये वाला दक्षिण पूर्व है, दक्षिण पूर्व उत्तर बन जाता है, उत्तर, तो उत्तर कितना बनता है, देखिए यहाँ से यहाँ चलाता है ऐसे, तो कितना डिग्री आया, इधर पैंतालीस आया, इधर नब्बे, तो ये एक सौ पैंतीस डिग्री घूम गया, ठीक है। और उत्तर पूर्व पश्चिम बन जाता है, तो उत्तर पूर्व कहाँ पर है, देखिए ये उत्तर हो गया, ये पूर्व हो गया, ये उत्तर पूर्व जो है पश्चिम बन जाता है, कहाँ बन जाता है, यहाँ बन जाता है, यानी कि यहाँ चलाता है, तो ई नाइन्टी और ई नब्बे तो कितना हो गया, ई नाइन्टी ए पैंतालीस डिग्री, ठीक है, और ई नब्बे डिग्री, तो टोटल मिलाइएगा तो एक सौ पैंतीस डिग्री आ गया है, ठीक है, कितना आ गया, एक सौ पैंतीस डिग्री आ गया।
तो पश्चिम बनेगा, तो पश्चिम के बारे में पूछ रहा है, तो पश्चिम जो है कितना 135 डिग्री कहाँ से आएगा, ये वाला जो है 90 और प्लस क्या होगा 45, यानी इस दिशा में आ जाएगा, यानी दक्षिण पूर्व हो जाएगा। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 135 डिग्री ना मूव करा रहा है तो ये दक्षिण पूर्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सूर्योदय पर, देखिए सूर्योदय पर होडोर इस तरह खड़ा है कि उसकी छाया उसकी दाईं ओर पड़ रही है, तो होडोर का मुंह किस तरफ होगा। देखिए जब सूर्योदय के समय छाया जो है खड़ा है, उसकी छाया उसके दाईं ओर पड़ रही है, जब दाईं ओर पड़ रही है तभी हमने नोट में आपको लिखाया है कि जब दाईं ओर छाया बनेगा तो मुंह जो है किस तरफ होगा, दक्षिण दिशा की तरफ होगा। तो आप याद होगा तो आपको टिक लगा सकते हैं डायरेक्ट। और जब बाईं ओर बनेगा तो किस तरफ, सूर्योदय के समय जब बाईं ओर आपको रहेगा, आपको परछाई बनेगा तो उत्तर दिशा की तरफ मुंह होता है, ठीक है, इतना याद रखिएगा। डायरेक्ट बना देना है, समझना नहीं है। अब देखिए एक लड़का उत्तर दिशा में 20 मीटर चलता है। देखिए एक जो लड़का है ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। तो देखिए 20 मीटर चलता है एक लड़का उत्तर दिशा में, क्या करता है, उत्तर दिशा में 20 मीटर चलता है। क्या चलता है, ये 20 मीटर चला, ठीक है। फिर दाएं मुड़ता है, दाएं का मतलब क्या हो गया, अपने क्लॉक वाइज चलेगा, दाएं मुड़ता है और 30 मीटर चलता है, तो यहाँ 30 मीटर हो गया, ठीक है। और दाएं मुड़ता है, फिर क्या मुड़ता है, दाएं मुड़ता है, अब 20 मीटर चलता है और फिर क्या आता है, 20 मीटर आता है दाएं मुड़कर, ठीक है। और पुनः बाएं मुड़ता है, पुनः बाएं का मतलब क्या हो गया, यहाँ के बाद जब आएगा तो यहाँ ये दाहिना है तो बाएं क्या मुड़ जाएगा, पुनः बाएं मुड़ता है और 15 मीटर चलता है। कहाँ चलता है, यहाँ बाएं मुड़ता है, 15 मीटर चलता है। यहाँ आया, देखिए आप यहाँ देखिए करके देखिए, तो ये घड़ी के दिशा में आता है तो यह चलता, तो ये क्या हुआ, उल्टा चलेगा, तो लेफ्ट साइड चला गया, ठीक है। 15 मीटर चलता, उसकी अंतिम जगह अपनी आरंभ वाली जगह से कहाँ है, तो आरंभ कहाँ से किया था, यहाँ से किया था, और ये 15 मीटर गया और तो यहाँ और यहाँ के बीच की दूरी कितना है, 30 मीटर है। तो हम लोग क्या करेंगे, 30 और प्लस 15 यानी कि 45 मीटर के दूरी पर है। तो क्या होगा, 45 मीटर पूर्व में, इधर दिशा भी इसका पूर्व है, तो 45 डिग्री क्या हो जाएगा, पूर्व, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन है कि अगर ए बी का अर्थ है कि ए बी के दक्षिण में है, ये क्वेश्चन गलती है क्या, 8 नंबर देखिए, ऐसे नहीं होगा, हम्म गलती है। देखिए ये जो प्रश्न है यहाँ ए क्रॉस बी है, ठीक है, यहाँ ऐसे दिया हुआ ए क्रॉस बी का अर्थ है कि ए बी के दक्षिण में है, क्या है, ए जो है बी के दक्षिण में है, तो बी यहाँ हो जाएगा और ए कहाँ होगा, यहाँ हो जाएगा, ठीक है। अब ए प्लस बी का अर्थ है, देखिए यहाँ पर क्या है, ए प्लस बी का, अब ए प्लस बी का अर्थ है कि ए बी से उत्तर में है, ए बी से उत्तर में है, तो बी के उत्तर में हो गया। अब कहता है ए प्रतिशत बी, अब हमारे पास है ए प्रतिशत बी का अर्थ है कि ए बी के पूर्व में है, ए जो है बी के पूर्व में है, तो बी इधर है और बी के पूर्व में क्या होगा, यहाँ पर होगा, ठीक है। अब ए माइनस बी का अर्थ है क्या है, ए माइनस बी का अर्थ है कि ए जो है बी के दक पश्चिम में है, ए बी के पश्चिम में है, तो बी के पश्चिम में ए हो जाएगा, तरफ है। अब क्या कहता है कि पी प्रतिशत Q plus R minus S का अर्थ क्यू के प्रति दिशा में होगा। देखिए हम इसका क्वेश्चन मिला लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या दिया हुआ है, देखिए क्वेश्चन छूटा हुआ है, आपको पूछ रहा है कि P प्रतिशत, ठीक है, P प्रतिशत Q, आ इसके बाद है प्लस आर माइनस एस का अर्थ है कि, अर्थ है कि देखिए एस क्यू के प्रति, एस क्यू के प्रति, प्रश्न ये बात कह रहा है, एस जो है क्यू के प्रति इस दिशा में है, एस के बारे में पूछ रहा है क्यू के प्रति किस दिशा में है, तो देखिए पी ए प्रतिशत बी, देखिए पी प्रतिशत क्यू है, तो यहाँ पर क्या है कि ए प्रतिशत बी का अर्थ है कि बी जो है बी के पूर्व में ए है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, क्यू के पूर्व में पी हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत? और क्यू प्लस आर, तो देखिए प्लस वाला कहाँ है, देखिए ए प्लस बी का अर्थ है कि बी के उत्तर में ए है, बी के उत्तर में ए है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आर के उत्तर में क्यू होगा, तो यहाँ आर हो जाएगा, इसके उत्तर में क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा। फिर आर माइनस एस का देखिए, ठीक है, तो यहाँ ए माइनस बी का अर्थ है कि आपको ए जो है बी के पश्चिम में है, तो यहाँ आर माइनस एस का अर्थ हो जाएगा कि एस जो है एस के आपको पश्चिम में आर है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब सारा चीज हो गया है, तो अब हमको पूछना है कि एस जो है क्यू के प्रति किस दिशा में है, तो एस जो है क्यू के प्रति, तो ई कहाँ पर है, इसके दिशा में है, तो कौन दिशा में हो जाएगा, ये हो जाएगा, आप देख लीजिए ऐसे अगर आपको रहेगा नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, तो इसके दिशा में हो जाएगा, यानी दक्षिण और पूर्व में हो जाएगा। तो दक्षिण पूर्व क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, राजा पूर्व की ओर 90 मीटर चलता है। कहाँ चलता है? राजा जो है पूर्व की ओर 90 मीटर चलता है राजा। तो देखिए पूर्व कहाँ जाएगा, फिर से देख लेते हैं हम लोग, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। राजा पूर्व की ओर 90 मीटर चलता है तो यहाँ पर कहाँ चलेगा, 90 मीटर चल गया पूर्व की ओर, ठीक है। दाएं मुड़ता है तो दाएं मुड़ने का मतलब क्या हो गया बताइए, दाएं मुड़ने का मतलब क्या हुआ, क्लॉक वाइज हो गया, ठीक है। तो दाएं मुड़ता है तो मतलब क्या हो जाएगा, इधर मुड़ेगा, ठीक है। दाएं मुड़ता और 20 मीटर चलता है तो 20 मीटर चलता है। पुनः दाएं मुड़ता है, पुनः दाएं का मतलब क्या हो गया, आप अगर देखिएगा तो फिर क्या हो जाएगा, इधर ही हो जाएगा। पुनः दाएं मुड़ता है और 30 मीटर चलता है, यहाँ के चलने के बाद कितना चलेगा, 30 मीटर चलेगा, 30 मीटर चलता है, ठीक है। और उत्तर की तरफ मुड़कर 100 मीटर चलता है। अब यहाँ देखिए, यहाँ के बाद क्या चलता है, उत्तर की ओर चलता है, यहाँ के बाद ये उत्तर की ओर चलता है, यहाँ 30 मीटर आया और यहाँ के बाद उत्तर की ओर कितना चल रहा है, 100 मीटर चल रहा है, उत्तर की ओर 100 मीटर चल रहा है। तो देखिए यहाँ से यहाँ 30 है, यहाँ से यहाँ टोटल 90 है और यहाँ से यहाँ 30 है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 60 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर यहाँ से लेके यहाँ तक 60 मीटर हो जाएगा। जैसे अगर नाम देते हैं ए, यहाँ बी देते हैं, सी देते हैं और यहाँ डी देते हैं और यहाँ ई देते हैं, तो बी से ए तक यानी ए बी की दूरी कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा, ठीक है। और बी से लेकर यहाँ अगर हम डी ई यहाँ एफ दे देते हैं तो यहाँ से यहाँ कितना है, 20 मीटर, 100 में से 20 चल जाएगा तो क्या होगा, 80 मीटर। अब हमको ये वाला डिस्टेंस पूछ रहा है कि ए ई क्या होगा, अपनी आरंभ की जगह से वह कितनी दूर पर था, आरंभ तो यहाँ से किया था, तो ए से लेके एफ तक की दूरी क्या हो जाएगा, तो हम क्या लगा देंगे, ये पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे, ठीक है। तो हमको ए एफ बराबर हो जाएगा, क्या लगाएंगे, 60 का स्क्वायर हो जाएगा और 80 का स्क्वायर हो जाएगा, 60 का हुआ स्क्वायर 3600 और 8 का स्क्वायर 6400, और टोटल जोड़िएगा तो ये आपका दस हजार हो जाएगा ए एफ का स्क्वायर बराबर, ठीक है। ए एफ का स्क्वायर बराबर, अगर हमको ए एफ निकालना है तो रूट कर देंगे, जब रूट करेंगे चार गो शून्य है तो यहाँ पर एक शून्य है, दो शून्य हो जाएगा, यानी कि सौ मीटर हो जाएगा। ए एफ का डिस्टेंस कितना हो जाएगा, सौ मीटर। कोई दिक्कत? तो वह अपने आराम से सौ मीटर की दूरी पर है, यानी ऑप्शन नंबर ना सी। चलिए, के जो है चालीस मीटर दक्षिण पश्चिम में है, के जो है चालीस मीटर दक्षिण पश्चिम में, देखिए यहाँ पर ये नॉर्थ हो गया, ये आपको ईस्ट हो गया और ये वेस्ट हो गया, ये साउथ हो गया। के चालीस मीटर दक्षिण पश्चिम में है, दक्षिण और पश्चिम मतलब क्या है, के यहाँ पर है चालीस मीटर, यहाँ पर सही है। अब क्या कहते हैं एल, जिसे पे यहाँ पर हम लिख देते हैं, देखिए के जो है यहाँ पर है 40 मीटर दक्षिण पश्चिम में। अब जो है एल जो है, एल के एम 40 मीटर दक्षिण पूर्व में है, एल जो है एम के 40 मीटर पूर्व, 40 मीटर पूर्व, एल जो है के के, एल के एम, थोड़ा देखे तो क्वेश्चन में थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है, देख लीजिए। एल के चालीस मीटर दक्षिण पश्चिम में, देखिए यहाँ पर एल होगा, ठीक है, एल के दक्षिण पूर्व में ये 40 मीटर दूरी पर है आपको एम, 40 मीटर दूरी पर एम है, ठीक है। अब कहता है कि एल के प्रति एम इस दिशा में है, एल के प्रति, एल के प्रति के, एल के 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 प्रति इस एम इस दिशा में, एल के प्रति के, एल के एम के प्रति। देखिए इस थोड़ा क्वेश्चन में थोड़ा टाइपिंग वगैरह में मिस्टेक है, ठीक है, ये थोड़ा सा क्लियर नहीं हो रहा है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को हम छोड़ते हैं, टाइपिंग में मिस्टेक होने की वजह से नहीं बन पा रहा है, ठीक है। चलिए इसको अन्यथा नहीं लीजिएगा, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। चलिए देखिए ग्यारह एक जो है, एक, एक लड़का घर से 25 मीटर पश्चिम की तरफ चलता है। देखिए यहाँ पर हम लोग फिर से डायग्राम बना लेते हैं, नॉर्थ साउथ ईस्ट और ये क्या हो जाएगा वेस्ट, ठीक है। एक लड़का घर से 25 मीटर पश्चिम की तरफ चलता है, तो यहाँ से घर है और 25 मीटर कहाँ चलेगा, पश्चिम की तरफ चलेगा। क्या चला, 25 मीटर पश्चिम की तरफ चलता है और यहाँ से दाएँ मुड़कर 10 मीटर चलता है। दाएँ मुड़ना का मतलब क्या हुआ, क्लॉकवाइज, तो यहाँ 10 मीटर चल जाता है और फिर दाएँ मुड़कर 15 मीटर जाता है, फिर दाएँ मुड़ा और ये 15 मीटर चला, ठीक है। फिर दाएँ मुड़ा मुड़ता और 135 डिग्री पर चलता है, दाएँ मुड़ता है। देखिए तो जब दाएँ मुड़ेगा और 135 डिग्री पर चलेगा, तो दाएँ मुड़ेगा तो यहाँ 90 डिग्री हो गया, और 45 डिग्री कहाँ चलेगा, पैंतीस, एक सौ पैंतीस डिग्री पर चलेगा, ठीक है। तो 135 डिग्री पर चलेगा, 90। देखिए यहाँ से ई 90 घूमेगा और इधर नहीं इधर चलेगा, ठीक है। 135 डिग्री पर, ये बड़ा गड़बड़ है, कहाँ चलेगा, यहाँ ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर क्या चलेगा, यहाँ तो 90 डिग्री हुआ और 45 डिग्री इधर चला, यानी कि टोटल जो है आपका 135 डिग्री पर चलता है। वो अंत में किस दिशा में चल रहा है, तो देखिए यहाँ से जब चलेगा तो देखिए किस दिशा में, साउथ पश्चिम, यानी दक्षिण पश्चिम में चल रहा है, ठीक है, दक्षिण पश्चिम में चल रहा है। चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए एक्स और वाई सूर्योदय के समय एक दूसरे को देख रहे हैं। वाई की परछाई एक्स के दाएं तरफ पड़ रही है। वाई की जो परछाई है एक्स की दाएं तरफ पड़ रही है। वाई किस तरफ देख रहा है? देखिए यहाँ पर सूर्योदय जो होता है आपको पूर्व दिशा में होता है, यानी इस दिशा में होता है, ठीक है। यहाँ ईस्ट है और यहाँ नॉर्थ है, ठीक है, और यहाँ क्या है, साउथ है। तो एक्स और वाई ये सूर्योदय के समय एक दूसरे को देख रहे हैं। अब वाई की परछाई एक्स के दाएं तरफ बन रहा है, एक्स के दाएं तरफ बन रहा है, तरफ बन रहा है। तो वाई किस तरफ देख रहा है? देखिए वाई की जो परछाई है एक्स के दाएं तरफ बन रहा है। जब एक्स के जब दाएं तरफ बन रहा है तो इसका मतलब क्या है कि एक्स जो है आपको दक्षिण दिशा में देख रहा है। एक्स जो है दक्षिण दिशा में, यहाँ एक्स है और इस दिशा में देख रहा है, यहाँ इस दिशा में देख रहा है, दक्षिण दिशा में देख रहा है, तभी इसका परछाई जो है आपको इस साइड बनेगा, ठीक है। तो y जो है यहाँ होगा, इसका मतलब क्या होगा, y यहाँ होगा, तो y का लेफ्ट किधर होगा, इस तरफ होगा। तो y जो है उत्तर दिशा की ओर देख रहा होगा। Y किस तरफ देख रहा है, तो ये बाएं तरफ है, इसका जो राइट है जो इसका क्या हो जाएगा, बाएं हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपको बनेगा बाएं, इसका तो इसका उत्तर की हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। एक घड़ी घंटे की सुई छह बजे शाम के उत्तर दिशा में है। देखिए घड़ी की जो सुई है, हमने आपको बताया है कि साउथ इधर होगा, आपको नॉर्थ इधर होगा, वेस्ट होगा, आपका ईस्ट होगा, ठीक है। तो एक घड़ी में घंटे की सुई छह बजे शाम के उत्तर दिशा में, किस दिशा में है, घंटे के सुई उत्तर दिशा में, यहां से समझ गए, घंटे के सुई उत्तर दिशा में है छह बजे, तो मिनट के सुई क्या होगा, बारह पर होगा, ठीक है। अब उसमें नौ पंद्रह हो रहे हैं, तो सामान्य मिनट की सुई किस दिशा में, तो नौ पंद्रह के मतलब क्या होगा, यहाँ होगा, घंटा का सुई क्या पर, यहाँ आ जाएगा, और मिनट के सुई कहाँ जाएगा, तीन पर आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो इस समय मिनट की सुई किस दिशा में, तो मिनट की ई वाला जो है मिनट की सुई है, तो ई क्या होगा, पश्चिम दिशा की तरफ होगा। क्या होगा, पश्चिम दिशा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। देखिए क्वेश्चन जो है आप लोग को करना है और इसमें देखना है कितना सही प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, और टीसीएस का जो भी क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं एकदम सीजीएल फोर के लिए, एकदम सीजीएल फोर के लिए कमर कस लीजिए। हमारे यहाँ बैच जो है अब शुरू हो जाएगा सीजीएल फोर के लिए, और फ्री ऑफ कॉस्ट टीसीएस का जितना भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं एकदम सेट बाय सेट करके आपको शुरू करेंगे, ठीक है।
मैथ और रीजनिंग दोनों का। एक सुबह सूर्योदय के पश्चात प्रतिभा एक खंभे की तरफ मुंह करके खड़ी थी। खंभे की छाया प्रतिभा के बाईं तरफ बन रही है, तो बाईं तरफ बन रही, बाईं तरफ आगे दिख रही थी, तो प्रतिभा किस दिशा की ओर मुंह करके खड़ी है? देखिए बाईं तरफ खड़ी है तो इसका मतलब क्या होगा कि उत्तर की तरफ बनेगा। चौदह का बी हमेशा बताया कि परछाई जब उत्तर की तरफ बाईं तरफ बनेगा तो मुंह का दिशा कहाँ होगा? उत्तर की दिशा में, और दाएं तरफ बनेगा तो मुंह क्या होगा? दक्षिण दिशा में होगा। ये बात सूर्योदय के समय में है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास, राधा सात किलोमीटर पश्चिम दिशा की ओर जाती है। राधा जो है सात किलोमीटर, यहाँ आ गया पश्चिम किलोमीटर, सात किलोमीटर पश्चिम की जाती है, तब तब जो है दाईं ओर मुड़ती है और तीन किलोमीटर चलते, दाईं ओर मुड़ी और यहाँ तीन किलोमीटर चली, ठीक है। फिर क्या करती है और फिर दाईं ओर मुड़ जाती है, दाईं ओर मुड़ती है और नौ किलोमीटर जाती है। यहाँ आया कितना? नौ किलोमीटर, ये नौ किलोमीटर जाती है। तब वह आरंभिक बिंदु से किस दिशा में है? तो देखिए आरंभिक तो पश्चिम दिशा में जा रहा था, तो आरंभिक बिंदु से यहाँ आरंभिक बिंदु है तो कहाँ होगा, किस दिशा में होगा? तो ये हो जाएगा, आप देखिएगा डायरेक्शन में, तो यहाँ पर नॉर्थ है, यहाँ पर साउथ है और यहाँ पर ईस्ट है और यहाँ पर वेस्ट, तो इस दिशा में जा रही है, ठीक है। तो देखिए आरंभिक बिंदु तुलना क्या की जा रही है, इस बिंदु से तुलना की, ऐसे तो ये पूर्व में जा रही है, लेकिन इस बिंदु से अगर तुलनात्मक रूप से देखा जा रहा है तो इसका मतलब क्या है कि नॉर्थ ईस्ट में जा रही है। क्या जा रही है? नॉर्थ ईस्ट में, यानी कि उत्तर उत्तर पूर्व में जा रही है, ठीक है। और देखिए ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है जो पूर्व के केवल ऑप्शन हो, समझे? तो इसलिए इसके से तुलना की जा रही है तो हम लोग इसके दिशा में निकालेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। मैं उत्तर दिशा में पंद्रह किलोमीटर चलकर पूर्व की ओर दस किलोमीटर जाता हूँ। देखिए उत्तर दिशा की ओर चला पंद्रह किलोमीटर, ठीक है, पूरब की ओर दस किलोमीटर जाता हूँ, पूरब का मतलब क्या इस तरफ हो गया दस किलोमीटर, ठीक है। फिर पंद्रह किलोमीटर दक्षिण की ओर मैं प्रारंभ स्थल से अब कितने दूर हूँ, फिर यहाँ से पंद्रह किलोमीटर कहाँ चल रहा है, दक्षिण दिशा में, ठीक है। तो कहता है मैं प्रारंभ स्थल से अब कितनी दूर पर, यानी कि इस स्थल से कितना दूर पर था, जो इसका डिस्टेंस होगा वही इसका डिस्टेंस होगा, यानी कि दस किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए तो ये सोलह क्वेश्चन डायरेक्शन चैप्टर का BSSC में जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए थे वो सारा क्वेश्चन अब आपके समाप्त हो गया। इसी प्रकार का डायरेक्शन चैप्टर से क्वेश्चन पूछे गए हैं, लेकिन एक बात निश्चिंत हो जाइए कि इस प्रकार का BSSC में अब प्रश्न आपको नहीं पूछेगा, इससे टफ क्वेश्चन पूछेगा, लेकिन इतना क्वेश्चन तो आपको कर ही लेना है। अब टफ डायरेक्शन का जो सीजीएल देखिए आपको सीजीएल में जो प्रश्न पूछ रहा है सीजीएल में वही प्रश्न जो है आपको अब BSSC inter level का भी एग्जाम में पूछता है, ठीक है। इंटर लेवल हो, ग्रेजुएट लेवल हो, उस समय पूछता है। लेकिन आपको हम इसलिए सलाह देते हैं कि प्रीवियस ईयर आपको इतना जो क्वेश्चन है इतना तो आपको हर हाल में करना चाहिए और एक मोटा मोटा आइडिया बन जाना चाहिए, ठीक है। और तैयारी का बात आप कहते हैं ना कि सेक्शन टेस्ट पर ध्यान दीजिए, हमेशा कहे हैं आपको कि तैयारी करने के लिए मेरा एक जादुई ट्रिक है, ठीक है, और इस ट्रिक को अपनाइए, आपको सफलता लेने से कोई नहीं रोक सकता। देखिए, पहले तो आपको मैथ पढ़ना है, फिर रीजनिंग पढ़ना है। कहीं भी आप मैथ और रीजनिंग के कोचिंग क्लास कर लीजिए या चैप्टर बाय यूट्यूब पर देख लीजिए, ठीक है। इसके बाद मैथ और रीजनिंग का प्रत्येक दिन 25-25 क्वेश्चन मार्केट से कोई भी सेट ले लेना है इंटर लेवल का, स्टार्टिंग यहाँ से करना है, ठीक है, और इस सेट को बनाना है प्रत्येक दिन, ठीक है। इसके यहाँ तक काम करना है। इसके बाद आपको साइंस जो सेक्शन है, साइंस सेक्शन का आपको चैप्टर पढ़ना है, ठीक है, चैप्टर पढ़ना है और चैप्टर पढ़ने के साथ साथ क्या करना है, आपको टेस्ट लगाना है, टेस्ट लगाना है, चैप्टर पढ़ना है और टेस्ट लगाना, चैप्टर पढ़ना है टेस्ट लगाना, चैप्टर पढ़ना है और टेस्ट लगाना। इसी प्रकार से जब आप करते रहिएगा तो आपको निसंदेह सफलता से कोई नहीं रोक सकता है। और इस सब तीन तीन सेक्शन जब आपको मजबूत हो जाएगा, ये तीनों सेक्शन मैथ हो, रीजनिंग हो, साइंस, जब सेक्शन तीनों मजबूत हो जाएगा तब क्या कीजिएगा, आप शुरू कीजिएगा, ए, क्या बोलते हैं उसको, स्टैटिक्स जी के पढ़ना शुरू कीजिएगा और इसको लगातार जारी रखना है। और जब तक एग्जाम ना हो जाए तो मार्केट में जितना भी सेट मिलेगा सबको बना जाना है, ठीक है, तब जाके आपको सफलता मिलेगी, ठीक है मेरे मित्रों। तो अब हम लोग विदा लेते हैं इस वीडियो से, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगता है कमेंट कर जरूर बताइएगा। देखिए न्यू चैनल है, ठीक है, न्यू चैनल है तो इसको आप सपोर्ट कीजिएगा, जितना ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा तभी हम आगे बढ़ेंगे और आपके लिए अच्छे अच्छे व्यवस्था करेंगे, ठीक है। तो आप जितना हो सके आप सपोर्ट कीजिए, ठीक है। सपोर्ट करना क्या, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना और चैनल को जितना ज़्यादा प्यार देना है, वीडियो को देखना है और लोगों को सजेस्ट करना है कि इस वीडियो को आप इस चैनल को कोऑपरेट कीजिए। तो एक दिन हम आपके लिए और भी बेहतर से बेहतरीन कंटेंट्स और सिर्फ कंटेंट्स लाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और ठंडा में बच के रहिए, जैकेट वैकेट पहन के पढ़ाई कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।